Ajmer में लगातार बढ़ रहे पॉजिटिव मामलों के बाद जिला पुलिस और चिकित्सा विभाग ने सामूहिक प्रेसवार्ता कर आम जनता से सतर्कता बरतने और सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करने का आह्वान किया। मीडिया से बातचीत करते हुए कलेक्टर विश्व मोहन शर्मा ने बताया कि जिले में पिछले तीन दिन से लगातार पॉजिटिव मामले मिले हैं, जो Ajmer वासियों के लिए खतरा बने हुए हैं। लेकिन चिकित्सा विभाग के साथ ही जिला प्रशासन ने बढ़ते मामलों को लेकर अपनी जांच और स्क्रीनिंग तेज कर दी है। किसी तरह की लापरवाही नहीं बरती जा रही है। पिछले 24 मार्च को मिले पहले पॉजिटिव मामले के साथ ही व्यवस्थाओं को तेज कर दिया गया था। Ajmer वासियों को घबराने की आवश्यकता नहीं है।